हार्ड हिटिंग वीडॉक्स इसने अपने एक्स एकाउंट से शेयर की है इससे पहले रामेशवर ने एक वीडियो में राहूल गांदी से मुलाकात की इच्छा जायर की थी उनका ये वीडियो सोसल मीडिया पर वायरल हो गया था दोस्तों रामेशवर ने राहुल गंदी से मिलकर खुशी जायर की वहीं रामेशवर से मिलने के बाद कांग्रिस मेता ने कहा है कि रामेशवर जी जिन दादल इन्सान है वो बिप्रित प्रस्थितियों में मुस्कराते हैं उनके वीडियों ने पूरे देश को जखजूर दिया था महगाई की बज़े से रामेशर बेचने के लिए टमाटर नहीं खरिद पाये थे और उनकी आँखों में आशु आ गए थे बता दें के हाली में दललन टॉप ने दिल्ली की आज़त पुरमंडी में रामेशर से महगाई को लेकर बात की थी इस दोरान वो भाब को गए थे और उनकी आँखें नम हो गई थी उन्होंने का था कि टमाटर बहुत महगा है मेरी हिम्मत नहीं पड़ रही उसे लेने की बाजार में किस भाब लिके इस बारे में कुछ पता नहीं है ऐसे में घाटा हो सकता है जो भी चीज खरिदने जाओ वही महगी है ये वीडियो देखने के बाद राउल गांदी ने का कि देश को दो भागों में बाटा जा रहा है एक तरफ सत्ता सन लक्षित ताकतवर लोग हैं जिनके शारों पर देश की नीतियां बन रही है तो दूसरी तरफ आम इंडुस्तानी जिसकी पहुंच से सब्जी जैसी बन्यादी चीज भी दूर होती जा रही है हमें अमीर गरीब के बीच बर्ती स्खाई को भर कर इन नए आंसों को पहुँचना होगा इसके बाद एक अन्य वीडियो में रामेश्वर ने राहुल गांदी से मिलने की इच्छा जाहिर की उन्होंने कहा कि राहुल सर से मेरी बात हो सकती है क्या मैं उनको धन्यवाद कहना चाहता हूँ अगर राहुल जी मुझ जैसे छोटे आदमी से मिलते हैं तो ये मेरा सो भाग्य होगा जब ये वीडियो राहुल गांदी तक पहुँचा तो वह खुद रामेश्वर से मिलने के लिए आज़ाद पुर मंडी पहुँचे इतना ही नहीं राहुल ने सबजी मंडी विक्रेता को अपने घर बुलाया और उनके साथ खाना भी खाया बता दें के रामेश्वर उत्तर प्रदेश के कास गंज से तालुक रखते हैं वह पिछले दसवारे साल से दिल्ली में रह रहे हैं और यहां सबजी बेचते हैं दोस्तो अगर आप को वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें जदा एदा शेयर करें आप लोगों का बहुत बहुत धन्नवाद थैंक यू मेरी मच